भूटान नाम से तो कुछ लोगों को ये लगता होगा कि भूटान के लोग गरीब पिछडे हुए या फिर अजीब तरीखे के होंगे लेकिन क्या आपको पता है कि भूटान दुनिया के लिए अद्बुत देश है जिसके बारे में आप जानकर चौक जाएंगे बीडियो को पूरा देखें ताकि आप भी कुछ अमेजिंग भूटान की दिल्चेश व फैक्ट के बारे में जान सकें सबसे पहले भूटान भारत और चीन की सीमा से लगा एक खुबसूरत देश है जिसे दुनिया के सबसे खुबसूरत देशों में से एक माना जाता है और भूटान की राजधाने थेम्पू है आज इसी देश के वारे में कुछ ऐसे फैक्ट हम जानेंगे जो सभी को नहीं पता होता तो चलिए सुरू करते हैं नमबर एक भूटान जहाँ पर पॉलिथेन और प्लाइस्टिकी चीजों पर पूरी तरह से पाबंदी है यानि की बैन है अब सोचिए जिस देश में कच्रा नहीं वहाँ बीमारी कैसे इसलिए यह देश बहुत ही सुन्दर और खुबसूरत है फैक्ट नमबर टू भूटान दुनिया का मात्र एक ऐसा देश है जहाँ पर तमाकू और सिग्रेट पूरी तरह से बैन है पर यहां के लोग सुपाड़ी का यूज सबसे ज़्यादा करते हैं जिसकी वज़ा से भूटानी के दांत में आपको दागदार लगेंगे लाइक इंडियन गुट का एडिक्टर फैक्ट नमबर थिरी भूटान में बहुत सर्थ कानून है क्योंकि भूटान में कोई किसी भी जानवर का सिकार नहीं कर सकता अगर कोई ऐसा करता हुआ पकड़ा गया तो उसे पंदरा साल की जेल हो सकती है और हैरान करने वाली बात या है कि भूटान में कोई भी बूचड़ खाना नहीं है यानि कि जहां पर जानवर काटे जाते हैं वह यहां पर नहीं है पर इसका मतलब नहीं कि भूटान की लोग गोश्ट यानि कि मांस नहीं खाते अगर इनको मांस की सप्लाई करनी होती है तो ये इंडिया से होती है फैक्ट नमबर फोर बोटान का छेत्रफल का 70% हिस्सा जंगल है पर क्या आपको पता है कि बोटान की समिधान के हिसाब से बोटान में 60% हिस्सा 1 का होना चाहिए याने की चाहे जितना भी समय बीते चाहे जितनी भी अबादी बीते लेकिन बोटान में 60% 1 होना चाहिए फैक्ट नमबर फाइफ सबसे चोकाने वाली बात यहा है कि एकोनॉमी में पीछे होने के बावजूद यहां की भुटानी मुद्रा भारत के एक रुपए के बराबर होती है वही हमारे हर पडोसी देशों में भारत के रुपए की कीमत दो गुनी या फिर उससे जादा होती है लाइक नेपाल, बंगलादेश या फिर पाकिस्तान जहाँ पर भारत के एक रुपे की कीमत दो रुपे होती है वहीं बोटान में आपको एक रुपे के बदले एक बोटानी रुपे ही मिलेंगे अगर कोई व्यक्त बोटान गूमने के लिए आए तो उसे गाइडर लेना जरूरी होता है जहां आपको 100 डालर से लेकर 200 डालर तक चार्ज किया जाता है जिसमें होटल, वेहिकल, फूड, ड्रिंक सामिल होता है अब सूचो बोटान में रहना कितना मुश्किल है बोटान की धर्ती को दूसरा स्वर्ग भी कहा जाता है जहां खुला कांगरी पहाड है जिसकी उचाई 7553 मीटर ऊची है जो बहुत है खुबसूरत द्रिस्यों के लिए जाना जाता है और इसे फोलो का पहाड भी कहा जाता है वैसे तो खुबसूरत पूरा देश से है ना अमेजिंग फैक्ट नमबर एट लेकिन क्या आपको पता है कि भुटान में पती को अपना घर छोड़कर लड़की के घर रहना पड़ता है यानि कि लड़कों की अगर विदाई देखना है तो चलते हैं भुटान फैक्ट नमबर नाइन भुटान अपने प्राकृत की वज़े से निगेटिव कारबन वाला देश है जहांपर कार खाने ज्यादा नहीं होने के बावजूद गरीवी बहुत ज्यादा है और प्रमुख भुटान का ब्योसाय खेती है फैक्ट नमबर टैन भुटान टेनेज के रूप में जाना जाता है जहांकि ज़्यादा अबादी केवल 16 से 17 साल की है इसलिए यहां पर कम उम्र में साधी भी हो जाती है फैक्ट नमबर 11 पर क्या आपको पता है कि भुटान में टीवी रेडियो का चलन आज से केवल 11 साल पहले आया इससे पहले इन्हें ये भी नहीं पता था कि ऐसे भी कोई चीज होती है मतलब भुटान टेकनोलोजी से अभी भी बहुत दूर है है ना आमेजिंग मतलब भुटान आमेजिंग